जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं green chemistry और सस्टेनेबल chemistry का पहला पार्ट। तो आइए जानते हैं क्या होती है green chemistry. In 1998, two US scientists P. Anastas and J. Warner came in light by publishing 12 principles of green chemistry in their small book Green Chemistry Theory and Practice. बच्चों उन्नीस सौ अट्ठानवे में लोगों को पहली बार green chemistry का पता उस समय चला जब दो अमेरिकन साइंटिस्ट पी अनास्टास और जे वार्नर ने green chemistry theory and practice नाम की एक किताब पब्लिश की। उस किताब में उन्होंने green chemistry के बारह प्रिंसिपल के बारे में बताया था, रिपोर्ट किया था। Green chemistry is the branch of chemistry focused on designing of materials or products by minimizing or elimination of the use of hazardous chemical. ध्यान रखिएगा, green chemistry जो है chemistry की एक ब्रांच होती है। इस green chemistry के अंदर किसी भी रिएक्शन के अंदर प्रोडक्ट या मटेरियल बनाने से पहले इस बात का ध्यान किया जाता है, विशेष ध्यान किया जाता है कि कहीं उस रिएक्शन में यूज होने वाला कोई रॉ मटेरियल, कोई केमिकल हैजर्डस यानी कि हानिकारक तो नहीं है। अगर कोई वहां पर केमिकल हैजर्डस या जानलेवा है, हानिकारक है, तो उसका यूज कम से कम किया जाए या फिर उस हानिकारक पदार्थ को, केमिकल को वहां से हटा दिया जाए। ऐसा किया जाता है, ऐसा सोचा जाता है green chemistry में। Green chemistry touches many branches of chemistry, namely inorganic, organic, analytical, environmental, physical etcetera. बच्चों green chemistry जो होती है ये chemistry की एक ब्रांच होती है जो chemistry की बहुत सारी अलग अलग ब्रांच को छू के जाती है, वहां पर ये एप्लीकेबल होती है। जैसे inorganic chemistry, organic chemistry, analytical chemistry, environmental chemistry, physical chemistry etcetera. यहां पर ये green chemistry आप अप्लाई कर सकते हैं। Green chemistry is different from environmental chemistry because environmental chemistry deals with pollution, pollutant and their effects. कुछ लोगों में इस चीज को लेकर डाउट है कि green chemistry जो है वो एनवायरमेंटल chemistry से ही जुड़ी हुई है, क्योंकि ये भी सोसाइटी और नेचर के बारे में ही सोचती है, लेकिन ऐसा नहीं है बच्चों। Green chemistry एनवायरमेंटल chemistry से बिल्कुल अलग है, क्योंकि एनवायरमेंटल chemistry के अंदर केवल पॉल्यूशन, पॉल्यूशन को फैलाने वाले पॉल्यूटेंट्स और उनसे होने वाले बैड इफेक्ट्स की ही स्टडी की जाती है, लेकिन green chemistry में ये सब बनने से पहले ही रोका जाता है। क्या ये आपको क्लियर है कि green chemistry एनवायरमेंटल chemistry नहीं है बल्कि एक अलग ब्रांच है?
Examples of green chemistry. बच्चों अब लेते हैं green chemistry के वो एग्जाम्पल जहां पे आपको green chemistry होते हुए दिखाई पड़ेगी। First example, polystyrene foam is a common packing material and needed in every field. CFCs were used as blowing agent in making polystyrene sheets. आप जानते हैं कि पॉलीस्टायरीन जो होता है पैकिंग के अंदर सबसे ज्यादा यूज होने वाला मटेरियल होता है। पॉलीस्टायरीन फोम को बच्चों आम भाषा में थर्माकोल भी कहते हैं। अब होता क्या है कि पॉलीस्टायरीन की सीट्स बनाते समय क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिनको शॉर्ट में सीएफसीज भी कहा जाता है, वहां पर इनको पास किया जाता है। CFCs are flammable, explosive, toxic, ozone layer depleter. In this concern, Dow Chemical Company invented the use of carbon dioxide gas in place of CFCs. Chlorofluorocarbon CFCs जो होते हैं बहुत जल्दी आग पकड़ते हैं बच्चों, विस्फोटक होते हैं, जहरीले होते हैं और ओजोन लेयर में छेद करने वाले होते हैं। अब इस चीज को ध्यान में रखते हुए डाउ नाम की एक केमिकल कंपनी है बच्चों, जिसने सबसे पहले इस बात पे विचार किया कि अगर हम लोग सीएफसी पास करेंगे तो वहां पर एक्सीडेंट के चांसेस हैं, ये जहरीली भी होती है और जब ये बाहर निकलती है तो ओजोन लेयर में छेद करती है, तो क्यों ना कुछ ऐसा किया जाए कि पॉलीस्टायरीन की सीट बनाते समय हम लोग वहां पर सीएफसी को पास ही ना करें, क्यों ना वहां पर हम लोग कोई दूसरा पदार्थ, कोई दूसरा केमिकल सब्सटेंस पास कर दें। इसलिए डो कंपनी ने सबसे पहले green chemistry को सोचते हुए सीएफसी को वहां से हटा दिया और पॉलीस्टायरीन की सीट बनाने में कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पास वो करने लगे हैं। तो आजकल जो पॉलीस्टायरीन सीट्स बनाई जाती हैं वहां पे सीएफसी गैस पास नहीं करी जाती है, वहां पर CO2 gas को पास किया जाता है। CO2 gas explosive नहीं होती है बच्चों, ये टॉक्सिक भी नहीं होती है, ये ओजोन लेयर को डैमेज भी नहीं करती है। Second, PVC consist chloride content generates highly toxin dioxin and chlorinated dioxin. Dioxin is one of the POP, persistent organic pollutant. PVC is unstable and needs hundreds of plasticizers. Solvay company in Brazil plan to make green PVC by using sugarcane based ethanol feedstocks. बच्चों आप जानते हैं कि हमारी डेली लाइफ में पीवीसी का एक जबरदस्त रोल है। पॉलीविनाइल क्लोराइड को शॉर्ट में पीवीसी कहा जाता है। ये हमारा एक कॉमन प्लास्टिक है जो हम लोग जूतों के अंदर, पाइप्स के अंदर, खिलौने के अंदर, कोम के अंदर, कारपेट के अंदर, हमारे कंटेनर के अंदर, हर जगह आपको देखने को मिलेगा। पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड के अंदर क्लोराइड कंटेंट होता है, पीवीसी डिग्रेड होता है या फिर पीवीसी को जलाया जाता है तो उससे डाइऑक्सिन और क्लोरिनेटेड डाइऑक्सिन्स बनते हैं।
बच्चों, डाइऑक्सिन पीओपी का एक मेन सदस्य है। पीओपी को परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट कहते हैं। ये वो ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट होते हैं जो एनवायरनमेंट में हमेशा मौजूद रहते हैं और एनवायरनमेंट को एज वेल एज जो हमारे ह्यूमन बींग्स हैं, जो लोग, जानवर हैं, आदमी हैं, उन सबके जीवन पे ये बहुत ज्यादा असर डालते हैं, कैंसर करने वाले होते हैं, जिनको शॉर्ट में पीओपी बोला जाता है। डाइऑक्सिन उन्हीं में से एक ऐसा जहरीला कंपाउंड है जो पीवीसी से हमको मिलता है। बच्चों याद रखिएगा, पीवीसी जो है बहुत ज्यादा लेस स्टेबल, अनस्टेबल कंपाउंड होता है और यहां पर इसकी स्टेबिलिटी और क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए, क्योंकि इसको हमको डेली लाइफ में यूज करना है तो उसको स्टेबल तो बनाना ही पड़ेगा। फिर हमें देखना है कि हमें किस यूज के लिए चाहिए, जूते के सोल के लिए चाहिए, सॉफ्ट टॉयज के लिए चाहिए, रस्सी के लिए चाहिए, कारपेट के लिए चाहिए, हमें किस यूज के लिए चाहिए। तो ऐसा बनाने के लिए पीवीसी को स्टेबल और उसे काम का बनाने के लिए उसके अंदर लगभग 100 केमिकल सब्सटेंस मिलाए जाते हैं। ऐसे सब्सटेंस जो प्लास्टिक की क्वालिटी को बढ़ाते हैं वो कहलाते हैं प्लास्टिसाइजर। ध्यान रखिएगा, सोल्वे कंपनी ने green chemistry को ध्यान में रखते हुए पॉलीविनाइल क्लोराइड, जो कि हमारे एनवायरनमेंट को, ह्यूमन बीइंग्स की हेल्थ को अफेक्ट करता है, तो green chemistry इस पे असर करती है। तो green chemistry को लगाते हुए सोल्वे कंपनी जो ब्राजील की है, उसने अब ग्रीन पीवीसी बनाने का निर्णय लिया है। ग्रीन पीवीसी बनाने के लिए वो हमारी जो गन्ने की खेती होती है, गन्ने की खेती से मिलने वाले क्रूड इथेनॉल को यूज करने वाले हैं, से कि डाइऑक्सिन नहीं बनेगा, एनवायरमेंट डैमेज नहीं होगा। बच्चों green chemistry का पीवीसी में एक यूज और भी है, आप जान लीजिए। Phthalates are replaced by plant source gradients as they cause hormone disruption. तो शायद आप जानते हो या नहीं जानते हो, पर यह आपको जानना जरूरी है कि पीवीसी के अंदर थैलेट्स मिलाए जाते हैं और ये थैलेट्स जो होते हैं ये बच्चों के खासकर जो सॉफ्ट टॉयज होते हैं उनको बनाने में यूज किया जाता है, क्योंकि पीवीसी की क्वालिटी काफी हार्ड होती है, उसको सॉफ्ट बनाने के लिए थैलेट्स यूज करते हैं एज ए इंग्रेडिएंट। लेकिन जब एनालिसिस हुआ और रिपोर्ट आई तो बच्चों वो रिपोर्ट बहुत चौंकाने वाली थी। थैलेट्स जो होते हैं वो हार्मोन डिसरप्शन पे काम करते हैं, हार्मोन्स के सिक्रीशन को डिस्टर्ब करते हैं, बच्चे चिड़चिड़े हो जाते हैं, उनमें हार्मोनल इंबैलेंस पाया जाता है। तो अब लोगों ने क्या किया है कि जो सॉफ्ट टॉयज कंपनीज हैं उन्होंने थैलेट्स को वहां से उस केमिकल कंपाउंड को रिमूव कर दिया है और उसकी जगह प्लांट से, पेड़ पौधों से निकलने वाले अलग-अलग केमिकल सब्सटेंस को यूज करना शुरू कर दिया है हैजर्डस थैलेट की जगह। क्या आपको क्लियर हुआ कि green chemistry कैसे काम कर रही है? अगर नहीं हुआ है तो हम आपके साथ कुछ एग्जाम्पल और लेते हैं। Third example, production of hydrazine. आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दो रिएक्शन आपके सामने लिखी हुई है। रिएक्शन में जो केमिकल कंपाउंड कॉमन है वो अमोनिया है। बच्चों ये दोनों मेथड जो है ये हाइड्राजीन NH2 NH2, जी हाँ, इसको N2H4 भी बोलते हैं, हाइड्राजीन बनाने के लिए यूज किए जाते हैं। पहला मेथड जो है ये ओलिन रासिग मेथड कहलाता है, काफी कॉमन मेथड था ओलिन रासिग मेथड। इस मेथड के अंदर अमोनिया गैस पास की जाती है सोडियम हाइपोक्लोराइट, जी हाँ सही सुना आपने, सोडियम हाइपोक्लोराइट के अंदर अमोनिया गैस को पास करते हैं जिससे हाइड्राजीन और NaCl और वाटर बनता है। ये रिएक्शन कॉमनली कॉमर्शियल लेवल पे यूज की जाती थी, फैक्ट्री के अंदर यूज की जाती थी हाइड्राजीन केमिकल बनाने के लिए। लेकिन इसके अंदर NaCl जो है वो बनता ही बनता है, जितना हाइड्राजीन बनता है उतना ही NaCl बनता है। तो ओलिन रासिग मेथड से फैक्ट्री वालों को, इंडस्ट्री को काफी नुकसान हो रहा था, क्योंकि हाइड्राजीन की जो अमाउंट होनी चाहिए, प्रोडक्शन होना चाहिए, वो कम मिल रहा था। Green chemistry का यूज करते हुए साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, सोडियम हाइपोक्लोराइट को रिप्लेस कर दिया पेरोक्साइड से। बच्चों H2O2 जो होता है ये लेस स्टेबल लिक्विड होता है, पेरोक्साइड जो होता है ये डिग्रेड हो जाता है और वाटर बनता है और ऑक्सीजन बाहर निकल जाती है, तो ये टॉक्सिक नहीं होता है। तो जब H2O2 में अमोनिया गैस पास की गई तो हाई यील्ड में हाइड्राजीन और वाटर बना। बच्चों यहाँ पे NaCl नहीं बनता है, तो आप देख पा रहे हैं कि हमने यहाँ पे हैजर्डस सोडियम हाइपोक्लोराइट को रिमूव किया और हाइड्राजीन की अमाउंट को हमने यहां पर बहुत ज्यादा बढ़ा दिया, प्रोडक्शन काफी ज्यादा बढ़ गया। और इस तरह ये कॉमर्शियल मेथड है आज की तारीख में। तो यहाँ पे H2O2 हम लोग यूज करते हैं, ग्रीन पेरोक्साइड बोलते हैं, और ये हैजर्डस नहीं होता है। तो ये हमने एक अलग यूज देखा green chemistry का। तो एग्जाम्पल लेते हैं बच्चों, perchloroethylene CCl4 were commonly used as solvent in dry cleaning, replaced by the use of liquid CO2। कपड़े जो नाजुक होते हैं, घर में धुल नहीं सकते, उनको हम लोग ड्राई क्लीन के लिए भेजते हैं। वहां पर परक्लोरोइथाइलिन, जिसको शॉर्ट में पर्क बोला जाता है, जी हाँ PERC, और दूसरा है हमारा कार्बन टेट्राक्लोराइड। बच्चों ये दो सोलवेंट यूज की जाते थे पानी की जगह, क्योंकि पानी से कपड़े खराब हो जाते हैं, इसलिए ड्राई क्लीन कराते हैं। ये ऑर्गेनिक सोलवेंट होते हैं और बहुत जल्दी हवा में उड़ जाते हैं। तो परक्लोरोइथाइलिन और CCl4 dry cleaning में यूज करते थे, लेकिन ऐसा पाया गया कि जो लोग उस फैक्ट्री में काम करते थे उनमें कैंसर की शिकायतें आने लगी थी। तो ये कैंसर करता है, दोनों केमिकल हैजर्डस हैं, तो इनको रिप्लेस किया गया। और ये green chemistry यही कहती है कि किसी भी काम में, किसी भी प्रोसेस में अगर कोई ऐसा केमिकल यूज हो रहा है जो हैजर्डस है, जो जानलेवा या हानिकारक है, तो भाई उसका यूज कम करें और हो सके तो उसको बदल दें। तो यहां पर green chemistry लगाते हुए इंडस्ट्री वालों ने आज की तारीख में ड्राई क्लीनिंग के लिए जो सोलवेंट यूज होते थे परक्लोरोइथाइलिन और CCl4, उनको बदल दिया है और उसकी जगह यूज करने लगे हैं लिक्विड कार्बन डाइऑक्साइड। देखा आपने, चमत्कारी है हमारी कार्बन डाइऑक्साइड।
इससे कोई भी किसी भी तरह की शिकायत नहीं होती है, ये हैजर्डस नहीं है बच्चों। तो आज हमने जाना green chemistry क्या है, कहां से आई और इसका यूज कैसे करते हैं। Green chemistry के हमने बच्चों यहाँ पे चार एग्जाम्पल भी आपके साथ डिस्कस किए। पहले एग्जाम्पल में हमने जाना कि पॉलीस्टाइरीन के प्रोडक्शन में हैजर्डस क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को कैसे CO2 के यूज द्वारा रिप्लेस किया गया। दूसरे एग्जाम्पल में हमने जाना कि पीवीसी को हम लोग आजकल पीवीसी को रिप्लेस कर रहे हैं, जो उसका ट्रेडिशनल मेथड है उससे बनाने पे हम लोग जोर नहीं दे रहे हैं, उसकी जगह हम लोग ग्रीन पीवीसी बनाने पे जोर दे रहे हैं। और जो उसके अंदर डिफरेंट प्लास्टिसाइजर यूज हो रहे थे प्लांट इंग्रेडिएंट से, ताकि वो हार्मोन्स पे असर ना करे, हमारे बच्चे सेफ रहें। तीसरा एग्जाम्पल हमने लिया कि जो हाइड्राजीन बनाने का कॉमर्शियल मेथड था ओलिन रासिग, उसको ही रिप्लेस कर दिया, क्योंकि वहां पे हम लोग लेके आ गए green peroxide H2O2 in place of sodium hypochlorite. चौथे एग्जाम्पल में हमने जाना कि कैसे ड्राई क्लीन के अंदर कैंसर करने वाले पर्क और CCl4 solvent use होते थे, जिनको रिप्लेस कर दिया गया CO2 liquid solvent के द्वारा। तो बच्चों ये कुछ यूज हैं, इसके अलावा और भी हैं जो हम लोग यूज करेंगे, जो ये बताते हैं कि कैसे green chemistry को यूज किया जाता है। होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा।